Hello friends, welcome to Anupam Creations. आज मैं आपके लिए दो कलर की एक बहुत ही सुंदर और सरल डिज़ाइन लेकर के आई हूँ। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए जो हम फंदे डालेंगे वो फोर के मल्टीपल्स में डालेंगे और वन फंदा अधिक डालेंगे। ये आठ सिलाई की डिज़ाइन है। चार सिलाई में डिज़ाइन पूरी हो जाती है, लेकिन जगह चूँकि बदलते हैं इसलिए ये डिज़ाइन आठ सिलाई की हो जाती है। अब हम डिज़ाइन स्टार्ट करते हैं। पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे, इसके बाद तीन फंदे हम सीधे बिनेंगे, वो भी दूसरे कलर से बिनेंगे। एक बार में एक रंग की दो सिलाई बिनी जाती हैं। अब ये एक फंदा स्लिप कर लेंगे, फिर हम तीन फंदे सीधे बुनेंगे, फिर एक फंदा स्लिप करेंगे, तीन फंदे सीधे बुनेंगे। इसी तरह हमें पूरी रो बनानी है। डिजाइन की सेकेंड रो में जो फंदा हमने स्लिप किया है उसे स्लिप कर देंगे और जो फंदा हमने बुना है उन्हें सीधा बुनेंगे। ये तीन फंदे हमने बुने हैं, इन तीनों फंदों को हम सीधा सीधा बुनेंगे और एक फंदा हमने स्लिप किया है तो ऊन अपनी तरफ आगे करके एक फंदा स्लिप कर लेंगे, फिर ऊन पीछे करेंगे, तीन फंदे सीधे बुनेंगे इस तरह से, फिर ऊन आगे करेंगे अपनी ओर और एक फंदा स्लिप कर लेंगे, फिर ऊन पीछे करके तीन फंदे सीधे बुनेंगे। इसी तरह से हमें पूरी रो बनानी है। अब हम डिजाइन की थर्ड रो बनाएंगे। ये जो तीन फंदे बुने हुए हैं इनमें से जो बीचों बीच का फंदा है इसको हम स्लिप करेंगे और इसके बगल वाले फंदे बुने जाएंगे। ये इधर तीन फंदे बुने जाएंगे और बीच का फंदा स्लिप किया जाएगा। अब हम डिजाइन शुरू करते हैं। थर्ड रो में ये हम येलो कलर से बुनेंगे। ये एक और ये दो, दो फंदे बिन लेंगे। ये देखिए ये बीच का फंदा है, इसे स्लिप कर लेंगे, फिर तीन फंदे बिनेंगे। अब तीन फंदे बिनेंगे, एक ये, एक जो पहले स्लिप किया हुआ था वो फंदा बिनेंगे और एक इसी तीन में का पहला फंदा, इस तरह से इसका एक फंदा स्लिप कर देंगे। फिर इसमें का ये आखिरी फंदा जो तीन में का था ये बिनेंगे, ये स्लिप वाला फंदा बिनेंगे और इसके बाद का फंदा बिनेंगे। इस तरह से हमें पूरी रो बनानी है। एक फंदा स्लिप करना है और तीन फंदे हमें सीधे बुनने हैं। पूरी रो हमें इसी तरह बनानी है। अब हम डिजाइन की फोर्थ रो पे आ गए हैं। ये रॉन्ग साइड से है। इसमें सारे फंदे हमें उल्टे उल्टे बिनने हैं। जो स्लिप किया है फंदा उसको भी उल्टा बिनना है। ये, ये इस तरह से पूरी रो हमें उल्टे फंदों से बनानी है।
ये एक बार मैंने चार सिलाई बिन ली हैं, जिससे एक बार डिज़ाइन कंप्लीट हो गई है। अब हम दोबारा डिज़ाइन बनाएंगे और डिज़ाइन की जगह चेंज कर देंगे। अब हम फिफ्थ रो पे आ गए हैं। इस बार हमें ये जो ये फंदा दिख रहा है, ये इसे पहले बनाया था, इसमें का जो बीचों बीच का फंदा है, इस फंदे को स्लिप करना है। ये फंदा हमें स्लिप करना है, ये ये फंदा स्लिप करना और बीच के ये तीन फंदे जो हैं इनको बनाना है डिज़ाइन के लिए, सीधा सीधा बुनना है। डिज़ाइन की फिफ्थ रो में ये दो फंदे हम बिनेंगे सीधे, शुरुआत में दो फंदे सीधे बिनेंगे। ये मैंने बताया है आपको कि ये एक फंदा जो है इसी को स्लिप करना है, ये स्लिप कर लेंगे। अब इसके बाद तीन फंदे हम सीधे बुन लेंगे। ये देखिए ये वही फंदा आ गया स्लिप करने के लिए, ये हमने स्लिप कर लिया। फिर तीन फंदे हम बिनेंगे सीधे, जो फंदे बिने जाएंगे राइट साइड से वो सीधे ही बिने जाएंगे। एक फंदा स्लिप कर लिया, फिर तीन फंदे बिनेंगे। इसी तरह से हमें पूरी रो बनानी है। अब हम डिजाइन की सिक्स्थ रो पे आ गए हैं। ये हमें सेकंड रो की तरह बनानी है। जो फंदे बुने हुए हैं उनको हम सीधा बिन लेंगे, ऊन अपनी तरफ आगे करेंगे और स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप कर देंगे। फिर ऊन पीछे करेंगे, बुने हुए तीनों फंदे हम सीधे बुन लेंगे, ऊन अपनी तरफ करेंगे और स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप कर देंगे। फिर ऊन पीछे करके जो तीन फंदे हैं इनको हम सीधा बुन लेंगे। इसी तरह हमें पूरी रो बनानी है। अब डिजाइन की सेवेंथ रो बुनेंगे। इसमें हमें ये जो तीन फंदे हैं इनके बीच का फंदा जो है वो स्लिप करना है और ये जो स्लिप किया हुआ फंदा है उसको तीन फंदों के बीचों बीच में बिनना है। ये हम येलो कलर का ऊन लेंगे, पहला फंदा हम ये बिन लेंगे, ऐसे ही उतार लेंगे। पहला फंदा बिनेंगे नहीं, इसको ऐसे ही उतार लेंगे। इसके बाद के तीनों फंदे हम बिन लेंगे। ये तीनों फंदे सीधे बिनेंगे ये इस तरह से। अब ये देखिए ये तीन के बीचों बीच वाला फंदा हम स्लिप करेंगे, फिर तीन फंदे बिनेंगे जिसमें एक स्लिप करा हुआ फंदा भी आ जाएगा बीचों बीच में, और ये स्लिप करेंगे। इस तरह से हम बुनेंगे पूरी सिलाई। ये तीन फंदे बुनेंगे और एक फंदा स्लिप करेंगे। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है। अब हम एट्थ रो पे आ गए हैं। एट्थ रो को फोर्थ रो की तरह बनाना है। सारे फंदे हमें उल्टे उल्टे बुनने हैं। यहाँ पर हमें स्लिप किया हुआ फंदा भी उल्टा बुनना है, कोई भी फंदा हमें स्लिप नहीं करना है। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है।
यहाँ मैंने डिज़ाइन की आठ सिलाइयाँ कंप्लीट कर ली हैं। दो बार डिज़ाइन बन करके तैयार हो गई है। बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन है, इसे आप किसी भी निटिंग प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें, comment करें और शेयर करें। थैंक्स।